तो आज मैं इस वीडियो में आपको बहुत सारी चीज़े बताना हूँ क्योंकि आप 12 के बाद क्या करोगी बहुत सारी दोस्तों कन्फूजन्स होती हैं आपको रियाल्टी में आज पता चलेगा 12 के बाद BST करना है, BTEK करना है या कुछ और करना है मतलब ये जो सेलरी ये पचास से साथ हजार रुपए कैसे आप कमा सकते हूँ, क्या करोगे ऐसा कि आप पचास से साथ हजार रुपए कमा सको, एकदम खुबा हूँ, प्रैक्टिकल चीज़े बताऊंगा जो तुमको किसी नहीं बता, क्योंकि मैंने भी सरकारी नोगरी पाई है, इसलिए मैं कह रहा हूँ, तो देखो बचो, अब भी 12 आप पास आउट किये हो, तो आपके दिमाग में बहुत सारे options खुले होंगे, क्योंकि आपकी energy level बहुत जादा है, तो आप सूच रहे होगे, क्यार 12 करें, मतलब 12 कर लिया, अब भी 80 करें, कि BA कर लें, कभी कोई म अब ये मन कर रहा होगा, कि BA का form डाल लेते हैं, पेपर देते रहेंगे, अचल हैं कहीं बढ़िया जगा से तयारी करेंगे, एक तम सच बोलना हो तो बताना, क्योंकि सब को बहुत जल्दी है, 50-60 रुपे कमाने, क्योंकि सभी बच्चे, maximum बच्चे गरी फेमली से आते हैं मीडिल फेमली से आते हैं, तो वो चाहते हैं हम कमा के जल्दी से अपने माता पिता का सपोर्ट करें, ताकि हमारे घरवाले को मैं एक अच्छी लाइफ दे पाऊं, तो ये बाबु देखो, बहुत अच्छी सोच है तुमारी, इसके लिए मैं एक बार तुमको खुद थेंक करने, देखो, बीएस्सी या बीटे क्या कुछ हो, पहला अगर बीएस्सी जास माल लो, आप बीएस्सी करते हो, PCM उसमें आफ्सन होता है, PCB मतलब पायोलोजी, जूलोजी होता है, अम मैत वाली चीज़े होती है, जिससे करना चाहो, अगर ऐसे करते हो, तो उसके बाद MSC प्रोफेसर बन सकते हो, अब पांच साल तक तुम्हें नेट चाहरा कालिफाई करने के बाद, पांच साल तक तुम्हें 35-40 रुपय महीना मिलता रहेगा, और आगे चलके अच्छे प्रोफेसर की पोस्ट पे जा सकते हो, यह तो तो लंबा प्रोसेजर है, तो तो लंबा ट आप चाहो तो CDS कर सकते हैं जो आफिसर रैंक जो चाहते हैं बच्चे जिनका सपना है आफिसर रैंक पे जाना वो CDS भी कर सकते हैं जिनका सपना क्या है आफिसर रैंक आफिसर बनना तो क्या कर सकते हैं बच्चो वो CDS भी कर सकते हैं और NDA की अगर 12 में आपकी पढ़ाई छ के बारे में जानके दूसरा अगर आप चाहो तो बिटेक कर सकते हो लेकिन मैं कहूंगा बिटेक आप जे डबली से ही करो क्वालिफाई करके तो ज्यादा अच्छा है बहुत सारे बच्चो नीट में चले जाते हैं बिटेक छोड़ दीजिए डॉक्टर लाइन में तो यह मैं कहूंगा क्योंकि नीट से करोगे तो कमपई से हो जाएगा डॉक्टर बनोगे और अगर प्राइवेट करने चलेगा तो बहुत ज्यादा टाइम लगता है ठीक है इस चीज का ध्यान रखे अब बहुत ज्यादा पैसा टाइम छोड़ पैसा लगता है जे डेबली आप क्व क्लाइच में पढ़ गया और 8-10 लाग एजुकेशन लोन ले लिया घरवालों को भी उम्मीद था कि बहुत अच्छा चक करेगा अचली लोन दिलवा देते हैं आगे चलके बहुत अच्छा काम करेगा लेकिन एक्चुली में ऐसा हुआ नहीं अभी वह 20-25 रुपए ही कमा पार रहा हुआ तो उतना पैसा लगाने से कोई फायदा हुआ उससे अच्छा तो बिजनर जाल लेता है तो मैं आप सबसे कहूंगा आप देखो पढ़ने में तेज होगे तो जाहिर सी बात है जी डबली क्वालिफाई कर लोगे नीट क्वालिफाई करोगे तो उसके बेसि लेना क्योंकि यही डिस्चन तुमैरे बहुत आप दोस्त बढ़ते हैं कुछि डिस्चन लेंगा कोई कुछ लिएступ पास पैसा एंगण तो जा तयारी करें किकी पास गरीब होगा कोई तो बेखा nh है यहीं से दोस्ती बढ़ती जाती है तब दोस्त दोस्त नहीं रहता है समझ्जाओ आठवी तक बारावी तक ठीक है चलो इसके बाद नहीं निवाई जा सकती है वही पांच-छे साल बाद कोई अच्छे राइंग पर मिलेगा कोई दोस्त घूमता फिरेगा गुमता हुए मिलेगा तो इस चीज का जरूर ध्यान रखिएगा कि बाबु करना क्या है तुमको क्योंकि दिल की गहरा है इसमें बता रहा हूं क्योंकि यह 50-60,000 कमाने के लिए 50-60,000 तरीके के पापड बेलने पड़ते हैं कितनी चपलें घीस जाती है अगर मैं सही करा अब चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा अच्छे वीडियो लाते रहता हूं तो यार चाहो तुम पॉल टेक्निक कर लो अगर करना चाहते हो तो पॉल टेक्निक कर सकते तो टेक करो बेसी करो पीए कर लो लेकिन अपना टारगट क्लियर रखो मुझे करना क्या है मुझे दोस्तों यह जजबा यह चुनून यह महनत यह लगन तुम्हें एक दिन उस मंजिल पर पहुंचाएगी अब तुम्हारे घरवाले तुम्हारे प्राउड फीर करेंगे और लोग चलने के काबिल हो जाएंगे तो महनत करो रंग रंगदारी दिखा दो महनत में महनत ऐसा कर बीना चल अईसा नहीं हल ला कर गाना ना तुम्सानती से महनत करो तब जाके कुछ होगा तो आप क्या करना चाहते हो मतलब जो भी पताया कमेंट बॉक्स में बताईे कि सर मैं यह करना चाहता हूं प्यार से ठीक है तो थांक्यू सो मच वीडियो अच्छा लागा तो लाइ झाल झाल